फ्रेंड्स, नमस्कार। Welcome to my channel Shanti peace of mind. दोस्तों, आज हम एकादशी की बात करते हैं, पौष मास की कृष्ण पक्ष की एकादशी। दोस्तों, चलिए आप और हम मिलकर इसे पढ़ते व सुनते हैं। एक समय की बात है कि धर्मराज युधिष्ठिर ने भगवान श्री कृष्ण जी से पूछा, हे मधुसूदन, पौष मास की कृष्ण एकादशी का क्या नाम है? इस दिन किस देवता की पूजा की जाती है? कृपया करके मुझे विस्तार से कहिए। भगवान श्री कृष्ण ने कहा कि हे धर्मराज, एकादशी व्रत से मैं जितना प्रसन्न होता हूँ, उतना तो मैं दक्षिणा पाने वाले यज्ञ से भी प्रसन्न नहीं होता। अतः इसे अत्यंत भक्ति और श्रद्धा से युक्त होकर के करना चाहिए। हे राजन, अब द्वादशी युक्त पौष कृष्ण एकादशी का महत्व मैं तुम्हें बताता हूँ। इस एकादशी का नाम सफला एकादशी है। इस एकादशी को भगवान नारायण की पूजा की जाती है। इस व्रत को विधि पूर्वक करना चाहिए। जिस प्रकार नागों में शेषनाग, पक्षियों में गरुड़, सब ग्रहों में चंद्रमा, यज्ञों में अश्वमेघ और देवताओं में भगवान विष्णु श्रेष्ठ हैं, उसी प्रकार सब व्रतों में एकादशी का व्रत श्रेष्ठ है। जो मनुष्य सदैव एकादशी का व्रत करते हैं, वे मुझको परम प्रिय है। इस सफला एकादशी के व्रत की विधि इस प्रकार है। ऋतु के अनुसार जो फल अवेलेबल हैं, वो फल, नारियल, नींबू, नैवेद्य आदि सोलह चीज़ों से भगवान नारायण की पूजा करें। रात्रि को जागरण करें। इस एकादशी के व्रत के समान यज्ञ, तीर्थ, दान, तप तथा कोई दूसरा व्रत नहीं है। पाँच हजार वर्ष तप करने से जो फल मिलता है, उससे भी अधिक सफला एकादशी का व्रत करने से मिलता है। हे राजन, अब आप इस व्रत की कथा सुनिए। चंपावती नगरी में एक महिष्मान नाम का राजा राज्य करता था। उसके चार पुत्र थे। उन सब में लुम्पक नाम का बड़ा पुत्र महापापी था। वह सदा पर स्त्री तथा वैश्यागमन में अपने पिता का धन नष्ट करता तथा देवता, ब्राह्मण और वैष्णवों की निंदा किया करता था। तो जब राजा को अपने बड़े पुत्र के ऐसे कुकर्मों का ज्ञान हुआ तो उसने उसे अपने राज्य से निकाल दिया। तब लुम्पक विचारने लगा कि अब मैं क्या करूं, मैं कहाँ जाऊं। अंत में उसने चोरी करने का निश्चय किया। वह दिन को वन में रहता और रात को अपने पिता की नगरी में चोरी तथा अन्य कुकर्म भी करता। वह वन में जाकर वन में पशु आदि मार कर खा जाता। राज्य के कर्मचारी उसको इन कुकर्मों के कारण पकड़ कर के भी राजा के भय से छोड़ देते।
उसी वन में एक अत्यंत प्राचीन विशाल पीपल का वृक्ष था। देवताओं के समान पूजा जाता था। उसी वृक्ष के नीचे लुम्पक रहता था। कुछ समय पश्चात पौष कृष्ण पक्ष की दशमी के दिन वह वस्त्रहीन होने से शीत के कारण सारी रात्रि सो नहीं सका। उसके हाथ पैर अकड़ गए। वह रात्रि उसने बड़ी कठिनाई से व्यतीत की और सूर्योदय होने पर भी वह मूर्छित पड़ा रहा। मध्याह्न के समय सूर्य की गर्मी से उसकी मूर्छा दूर हुई तो होश में आकर गिरता पड़ता वन में भोजन की खोज में गया, परंतु व्यथा के कारण जीवों को मारने में असमर्थ था। इस कारण वृक्षों से गिरे फलों को बिन कर अपने वृक्ष के नीचे आया। उस समय तक सूर्य भगवान अस्त हो गए थे। अतः उसने उन फलों को पीपल के वृक्ष के नीचे लाकर रख दिया और रो कर कहने लगा, भगवान, यह सब फल आपके ही अर्पण हैं, आप ही इससे तृप्त हो जाइए। उस रात्रि को दुख के मारे उसे नींद भी नहीं आई। इस उपवास और जागरण से भगवान अत्यंत प्रसन्न हुए और उसके सब पाप नष्ट हो गए। दूसरे दिन प्रातः समय एक अति सुंदर घोड़ा अनेक सुंदर वस्तुओं से सजा हुआ उसके सामने आकर खड़ा हो गया और इसी समय आकाशवाणी हुई, हे राजपुत्र, श्री नारायण की कृपा से तेरे सब पाप नष्ट हो गए हैं, अब तू अपने पिता के पास जाकर राज्य प्राप्त कर। आकाशवाणी सुनकर लुम्पक बड़ा प्रसन्न हुआ। लुम्पक ने दिव्य वस्त्र धारण करे और भगवान जी से कहा, भगवान आपकी जय हो। ऐसा कहकर वह अपने पिता के पास गया। उसने अपने पिता से संपूर्ण कथा सुनाई। कथा सुनकर उसके पिता ने बड़ी प्रसन्नता से उसे समस्त राज्य का भार सौंप कर वन को प्रस्थान कर लिया। अब लुम्पक शास्त्रानुसार राज्य करने लगा। लुम्पक लुम्पक की स्त्री, उसके पुत्र सभी नारायण के परम भक्त हो गए और वृद्ध होने पर लुम्पक भी अपने पुत्र को राज्य का कार्य सौंपकर तपस्या करने के लिए वन में चला गया। अंत में वैकुंठ को प्राप्त हुआ। अतः जो मनुष्य भक्ति पूर्वक सफला एकादशी का व्रत करते हैं, उनको अंत में मुक्ति मिलती है। जो मनुष्य इस सफला एकादशी का व्रत नहीं करते हैं, वे पूंछ और सींगों रहित पशु के समान हैं। इस सफला एकादशी के महत्व को पढ़ने और सुनने मात्र से मनुष्य को अश्वमेघ यज्ञ का फल प्राप्त होता है। विष्णु भगवान की जय। हाँ दोस्तों, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए, इसे लाइक कीजिए और दोस्तों में भी शेयर कीजिए ताकि वे भी इसका लाभ प्राप्त कर सकें। उनका जीवन भी सफल और सुखी समृद्ध रहे। Thank you.